हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको kaksha 7 भाषा भारती आपका पाठ 4 जो कि है दो कविताएं, हम इस पाठ का हल इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये पार्ट 4 है। इससे पहले हमने पार्ट 1 से 3 तक की वीडियो बना दी है। अगर आपने नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, प्लेलिस्ट बना दिया गया है। प्लेलिस्ट आपको उस चैनल की वीडियो की लिंक में देखने को मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो धीरे धीरे देखने को मिल जाएंगी, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और पीडीएफ देखिए, हम पीडीएफ के थ्रू ही आपको आंसर बताती है। जैसे प्रश्न आप एक देखेंगे यहाँ पर, धिन धिन धा धमक धमक पंक्ति में अलंकार है। ओके, तो यहाँ पर उत्तर तो आपको पता होगा अनुप्रास अलंकार है। तो ये देखिए पीडीएफ में किस तरीके से लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुविकल्पी प्रश्न। यहाँ पर देखेंगे तो दिन दिन धा धमक धमक पंक्ति में अलंकार है, तो ये ऑप्शन भी आपका अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। तो अब मैं यहीं से उत्तर बताता चलता हूँ। आप अपनी बुक जो atgrade abhyas pustika आपको जारी कर दी गई है उसमें आप नोट डाउन करते चलिएगा। ओके, फिर आपसे दूसरा प्रश्न पूछा गया है, फूले कदम्ब कविता कवि में कवि का मन किसे छूना चाहता है? ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन है अंबर को, कंदुक को, कदम्ब को और बादल को। ओके, तो इसका सही आंसर होगा कदम्ब को। ऑप्शन सी आपका इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। फिर आपसे अतिलघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें प्रश्न 3 है। प्रश्न 3 यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, दादुर का कंठ खुलासा क्या आशय है। ओके, ये आपका प्रश्न है। तो चलिए इस प्रश्न का हम उत्तर देखते हैं। तो आप इसका उत्तर लिखेंगे, दादुर का कंठ खुला का आशय मेढक से है। बादलों के यूं गिरने और वर्षा के आगमन की प्रतीक्षा में तालाबों में तालाबों में मेढक टर्र टर्र करने लगे हैं। ओके, इस तरीके से प्रश्न 3 का उत्तर कर लेंगे। इसके बाद देखिए पीडीएफ आपको उस वीडियो में मिलेगी, वीडियो को पूरा देखना तो आपको पता चल जाएगा आप कैसे पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे इस चैप्टर की। ओके, प्रश्न 4 देखिए, मेघ बजे कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? तो आप उत्तर लिखेंगे, मेघ बजे कविता में वर्षा का वर्षा ऋतु का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न आपसे आपकी atgrade abhyas pustika में पूछा गया है पार्ट 4 में। पाँच प्रश्न 5 है, वर्षा ऋतु में कौन सा पक्षी नृत्य करने के लिए जाना जाता है? तो वर्षा ऋतु में मोर पक्षी नृत्य के लिए जाना जाता है। तो यहाँ पर कौन सा पक्षी हो जाएगा आपका? मोर पक्षी हो जाएगा। यहाँ पर प्रश्न 6 देखेंगे, दामिनी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखना है। तो दामिनी के हमने यहाँ पर लिखा है विद्युत और चंचला। तो ये आपको यहाँ पर दामिनी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिख देना है। फिर आपसे लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पर प्रश्न 7 है कि दोनों कविताओं में आए समान ध्वनि वाले शब्दों को
ये डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको इंस्टाग्राम पर आ जाना है। जैसे आप इंस्टाग्राम पर आओगे तो मेरे जो इंस्टाग्राम आईडी है मिस्टर गौरव कुशवाहा, ये आपको सर्च करना है, इस पर आ जाना है। इस यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा YouTube channel and other one link. तो आपको यहाँ पर मोर पर क्लिक करते हुए अदर वाली जो लिंक है ना, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो आप सीधे जो atgrade abhyas pustika की जो पीडीएफ है वहाँ पर सीधे आप डायरेक्ट पहुँच जाओगे। ओके, तो ऐसी वीडियो पाने की आपको यहाँ पर पीडीएफ भी मिलती है। यदि आप चाहते हैं कि आप हमें फॉलो ज़रूर करें, 343 से हम चाहते हैं कि जल्दी से वन के फॉलोअर्स हो जाएं। चलिए
को खोज कर लिखिए। तो चंदन बंदन, बरस तरस, चमक दमक, रीता बीता और बरस तरस। ओके, तो दोनों कविता जो कविताएँ हैं उनमें जो आए हैं वो ये शब्द आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो आप यहाँ से इनको नोट डाउन कर लीजिएगा, अपनी बुक में लिख लीजिएगा। चलिए अगला देखिए प्रश्न आठ। प्रश्न आठ है कि पंख बना हरी चंदन पंक्ति का भावार्थ लिखिए। तो आप इसका उत्तर लिखेंगे, बरसात में सब और पानी जाता है, इससे मिट्टी कीचड़ का रूप धारण कर लेती है और तब वह हरी चंदन सी दिखाई देती है। इस तरीके से आठ का आप उत्तर करेंगे। इसके बाद है आपका प्रश्न नौ, बादल गुस्से में, बादल गुस्से में क्यों लग रहा है? तो आप इसका, इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे कि कवि कहते हैं कि बादल बिना किसी अधिकार के लालच भरी आंखों से जाने कब से कदम देखने के लिए तरस रहा है। तेरा मन कहता है कि तू कदम को स्पर्श करके अपनी इच्छा को पूर्ण कर ले, कदम तो फल फूल रहा है। ओके, तो इस तरीके से प्रश्न नौ का उत्तर आप कंप्लीट करेंगे। इसके बाद प्रश्न दस है, टहनी टहनी में कंदुक सम फूले सम झूले कदम पंक्ति का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो चलिए इसका उत्तर लिखेंगे, कदम परिवर्तित मौसम में मदमस्त हो फलने फूलने लगा है। वृक्ष की असंख्य शाखाओं के हिलने से ऐसा प्रतीत होता है मानो कदम का पेड़ एक गेंद के समान झूल रहा है। ओके, अगला अब आपसे दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो प्रश्न ग्यारह है दीर्घोत्तरीय प्रश्न में कि मेघ बजी कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए। तो चलिए इस प्रश्न का आपको उत्तर किस तरीके से देना है, तो यहाँ से लिखेंगे, बादलों की गड़गड़ाहट से पृथ्वी का प्रत्येक जीव जंतु व वनस्पति रोमांचित है। बादलों के झरोखे में रह रहकर बिजली की चमक दिख रही है। बादलों बादलों सी स्टूडेंट यहाँ पर बादलों कर लेना, बादलों के यूँ घिरने और वर्षा के आगमन की प्रतिधा में तालाबों में मेढक टर्र टर्र करने लगे हैं। बरसात के होने से गर्मी से व्याकुल और गंदगी हुई धरा भी संतुष्ट और साफ हो गई है। तो मेघबजी कविता का सार हमने यहाँ पर लिख दिया है अपने शब्दों में। अगला देखिए अब आपका वर्षा प्रश्न बारह है, वर्षा ऋतु पर हमें दस वाक्य लिखना है। तो यहाँ पर हमने लिखी हुई है, पहला वाक्य लिखना है कि वर्षा ऋतु बहुत सुहावनी ऋतु है। ओके, दूसरा लिखेंगे इसे बारिश का मौसम भी कहा जाता है। तीसरा, यह ऋतु जुलाई से लेकर सितंबर तक रहती है। चौथा लिखेंगे वर्षा ऋतु में पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं। इसके बाद पांचवा लिखेंगे कि इस ऋतु में नदी नाले तालाब कुएं आदि पानी में भर जाते हैं। इसके बाद अगला, वर्षा ऋतु में दिखाई देने वाला इंद्रधनुष हमारे मन को मोहित करता है। इसके बाद देखिए इस ऋतु में किसान खेती के काम में जुड़ जाता है। और अगला देखिए वर्षा ऋतु में चारों तरफ हरियाली छा जाती है। और इसके बाद अगला देखेंगे सभी इस ऋतु का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। और दसवां है वर्षा ऋतु हमारे लिए बहुत उपयोगी है। ओके, इस तरीके से आप इस प्रश्न का उत्तर कंप्लीट करेंगे और अध्याय चार दो कविताएं कक्षा सात का हमने कंप्लीट कर लिया है। ऐसे वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ इस इस, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।